दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Alok Industries के बारे में। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर Alok Industries का चार्ट। इस चार्ट में आप काफ़ी सारा चीज़ जान सकते हैं Alok Industries के बारे में। अगर आप इस चार्ट को ध्यान से देखें तो इसका पहले हम और एक बार वीडियो बनाए थे Alok Industries के बारे में, जिस जगह पर हम आपको बताए थे कि Alok Industries सपोर्ट लेगा ट्वेंटी रुपीज़ पर, और जहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ पर लिया था और ट्वेंटी टू तक फिर से गया था। और गाइस फिर से अब उसी तरह का कंडीशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Alok Industries बहुत ज़बरदस्त इसमें गिरावट देखने को मिल सकता है। Alok Industries में ऐसे भी हो सकता है। जिस तरह का भी पैनिक सिचुएशन यहाँ पर Alok Industries में क्रिएट हुआ है पिछले एक से दो महीना के बाद, जब से इसका रिजल्ट आया उसके बाद। अब गाइज हर किसी का नज़र है इसका नेक्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट में Alok Industries का। आप इस चार्ट को यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं Alok Industries का यहाँ पर एक सपोर्ट लिया है, जो सपोर्ट में एक बुलिश कैंडल स्टिक है, पर गाइज इसमें अभी भी बेयरिश कैंडल स्टिक फॉर्म हो रहा है और करीब आज टू से थ्री वीक के बीच में इसमें कंसोलिडेट ही देखने को मिल रहा है। मतलब ट्वेंटी और ट्वेंटी वन रुपीज़ के आसपास ही इसमें मूवमेंट देखने को मिल रहा है। इसका ऊपर ना तो जा रहा है और इसका नीचे ना तो आ रहा है। यहाँ पर Alok Industries का ये बात है। और गाइज अभी काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि जिसका मन पर पैनिक क्रिएट हो चुका है और उनमें से काफ़ी सारे लोग प्रॉफिट बुक करके Alok Industries से निकल भी चुका है। लेकिन गाइज बात यहाँ पर यह है कि Alok Industries आगे तक कितना दूर तक जा सकता है, Alok Industries अब क्या कर सकता है, क्या Alok Industries फिर से 26 का जो सपोर्ट है इसका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस उसको ब्रेक कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 26 एक बार जाने के बाद दिवाली के समय लगातार इसमें एक गिरावट देखने को मिली है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो इसका सपोर्ट जो है वो सपोर्ट भी कहीं ना कहीं कमज़ोर दिखाई दे रहा है। और ऐसे भी हो सकता है कि सपोर्ट टूट के हो सकता है कि इसका नीचे जो सपोर्ट है फिफ्टीन रुपीज़ उस जगह पर भी आने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। तो यहाँ पर बात यह है कि पैनिक बहुत ही ज़्यादा क्रिएट हो चुका है, तो आपको क्या करना चाहिए Alok Industries में, यहाँ पर ये बात है। तो गाइस अगर हम आपको बताएँ तो Alok Industries में जिस तरह का है अभी अभी इसका सेलिंग में करीब 45% के आसपास इसमें बढ़ोतरी देखने को मिला है और इसमें काम बहुत ही अच्छा चल रहा है। इसमें जिस तरह का इसका सेलिंग में और एक्सपोर्ट में इंक्रीजमेंट हुआ है उस हिसाब से टेडियंट लिमिटेड में भी काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ था इसका बढ़ने के वजह से, जिसके कारण टेडियंट लिमिटेड में काफ़ी ज़्यादा कुछ दिन पहले गिरावट देखने को मिला। पर गाइस बात यह है कि ये सब न्यूज़ जो है आप तक पहुंचाना मेरा काम है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि हम जब भी Alok Industries के बारे में वीडियो बनाएंगे तो आपके पास सबसे पहले वीडियो मेरा आपके पास जाए। तो यहाँ पर गाइस बात यह है कि Alok Industries अब कितना ऊपर जाने का चांसेस है। तो हम अगर आपको बताएं Alok Industries के बारे में तो Alok Industries हो सकता है कि इसका रिजल्ट अगर इसके बाद के क्वार्टर में जिस तरह का सबका नज़र इसके बाद वाले क्वार्टर पर है, इसके बाद वाले क्वार्टर में अगर रिजल्ट इसका अच्छा आया तो Alok Industries 100% एक अप मूवमेंट देखने को मिल सकता है, जहां पर कि काफ़ी सारे लोग करीब थर्टी सिक्सटी वन, फोर्टी वन इसने के आसपास में काफ़ी ज़्यादा लोग जो है एवरेज करके रखा है। और उस समय जिस समय में एक अचानक से इसमें बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिला था इस जगह पर, जैसे कि गाइज इसी जगह पर काफ़ी ज़्यादा लोग फंसे हैं। पहली तो यहाँ पर है जिस समय सर्किट लगा था और अचानक से सर्किट खुला, उसके बाद फिर से इस जगह पर भी काफ़ी ज़्यादा लोग फंसे हैं और यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा लोग फंसे हैं। तो आप कह सकते हैं इनोसेंट इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट बुक करके बाहर निकल चुके हैं और अभी भी काफ़ी सारे लोग जो है वेट कर रहे हैं कि अब किस तरह इसका रिजल्ट आया है। तो गाइस हम भी आपसे यही कहेंगे कि Alok Industries का रिजल्ट तक आपको इंतज़ार करना चाहिए और ज़्यादा यहाँ पर पैनिक क्रिएट आपको अपने मन में नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पर अगर देखें Alok Industries का रेजिस्टेंस तो बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस है, वो है ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास। ये इस जगह को पार करना बहुत ही ज़रूरी है Alok Industries के एक अप मूवमेंट के लिए, और तब तक ये पार नहीं होगा जब तक ये इसमें किसी भी तरह से एक अप मूवमेंट नहीं दिखा इसका अच्छा न्यूज़ के वजह से। और दूसरा इसका जो सपोर्ट है, जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वो ट्वेंटी रुपीज़ पर है। ये सपोर्ट अगर टूटता है तो Alok Industries और भी नीचे जाने का चांसेस है। और अभी तो इससे ज़्यादा कुछ तो नहीं बता पा रहे, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं Alok Industries का कंडीशन दिन पर दिन ख़राब होते ही जा रहा है। हम एक बार यहाँ पर बताएं तो आपको कि Alok Industries इस जगह से ऊपर जाने का काफ़ी ज़्यादा संभावना है और थोड़ा सा ऊपर गया भी था, पर गाइस फिर से अभी इसी जगह पर कंसोलिडेट कर रहा है, जहाँ पर कि बताना मुश्किल है कि Alok Industries ऊपर जाएगा या फिर नीचे आएगा। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो इसका जो सपोर्ट है वो कमज़ोर दिखने को मिल रहा है अगर आप इस चार्ट पर देखें तो। तब देखते हैं कि Alok Industries आगे में किस तरह का मूवमेंट देता है और किस तरह का न्यूज़ आता है, तब तक हम आपको वीडियो बना के आप तक पहुंचाएंगे। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। आप अगर अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। I hope you like this video. Thank you.